जय हिंद बच्चों, आज मैं आपको HCl TechBee इस प्रोग्राम के बारे में बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ इस वीडियो में मैं उसकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में बताऊँगी। ये बारहवीं के मैथ्स वाले छात्रों के लिए बहुत ही अच्छा अवसर है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आखिर HCl TechBee है क्या। HCl TechBee इसका अर्थ है business service management engineering education programme. ये है क्या? HCL technologies के द्वारा बारहवीं कक्षा के गणित के छात्र छात्राओं को संपूर्ण भारत में यह अवसर दिया जाता है कि वे एक नौकरी प्राप्त करके जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ साथ उच्च शिक्षा को भी कैसे जारी रख सकते हैं। इसके लिए आपको एक फॉर्म भरना होता है जो कि ऑनलाइन होता है और उसके बाद आगे की रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस की जाती है। ये जो जॉब होता है ये IT की फील्ड में होता है, अर्थात टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में ये जॉब होता है। तो इसकी एलिजिबिलिटी हम देखते हैं कि छात्रों में क्या न्यूनतम योग्यता आवश्यक है। सबसे पहली है कि जो विद्यार्थी है वो गणित विषय का छात्र हो और कक्षा बारहवीं कम से कम पैंसठ प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण की हो। दूसरी इसकी योग्यता यह है कि ओवरऑल 65% के साथ साथ कम से कम गणित विषय में न्यूनतम 60% अंक अनिवार्य है। तीसरा, गत वर्ष बारहवीं उत्तीर्ण या वर्तमान सत्र 2023-24 में गणित या वाणिज्यिक गणित विषय के साथ बारहवीं की परीक्षा में सम्मिलित छात्र भी इस HCl TechBee कार्यक्रम के लिए पात्र होंगे। तो ये सभी छात्र जिन्होंने कक्षा बारहवीं पैंसठ प्रतिशत अंकों के साथ पिछले साल उत्तीर्ण की है, जिसमें कि उन्हें गणित में कम से कम साठ प्रतिशत अंक हों या जो इस साल परीक्षा में सम्मिलित हुए हों, ये सभी छात्र रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 16 मार्च है और अब हम इसकी रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस देखते हैं कि आप इसको कैसे पूरा कर सकते हैं। तो वो सभी विद्यार्थी जो HCL technology में तकनीकी के क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहते हैं, उन्हें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, उसके लिए HCL की वेबसाइट जो कि www.hcltechbee.com इस पर जाकर उन्हें क्लिक करना है, या फिर वो इसको मोबाइल की सहायता से भी और रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, या वो अपने लैपटॉप पर कर सकते हैं, कंप्यूटर पर कर सकते हैं, या वे चाहें तो एमपी ऑनलाइन में जाकर भी ये कार्य कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जो एक लिंक दी हुई है इस लिंक पर जाकर आप क्लिक करेंगे, इससे आपकी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
जब आप ऊपर वाले लिंक पर क्लिक करते हैं तब ये पेज ओपन होता है और इसमें यहाँ ये कोने पर आप देख सकते हैं अप्लाई नाउ लिखा हुआ है। जैसे ही आप यहाँ अप्लाई नाउ पर क्लिक करते हैं तो ये दूसरा पेज खुल जाता है। अप्लाई नाउ करने के बाद ये पेज ओपन होता है, जिसमें यहाँ पर आपकी पूरी इंफॉर्मेशन आपको फिल करनी होती है, जिसमें कि आपका नाम, आपकी ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, आपका राज्य, आपका शहर का नाम, आपकी जन्मतिथि, बारहवीं परीक्षा का कौन सा बोर्ड है, सीबीएसई है, एमपी बोर्ड है, जो भी है, बारहवीं में प्रतिशत जो भी आपको प्राप्त हुए हैं। यदि आप अभी अपीयर हुए हैं और रिजल्ट नहीं आया है तो आपको संभावित जो प्रतिशत आपके लग रहे हैं वो यहाँ पर आप फिलअप कर सकते हैं। जब आप नीचे वाले लिंक को क्लिक करते हैं तब भी इसी तरह का पेज ओपन होता है जिसमें ये पूरी इंफॉर्मेशन आपसे मांगी जाती है। रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस के दौरान आपने एक जो ईमेल दर्ज किया है उस ईमेल को ओपन करके आप अपने इनबॉक्स को चेक करें, जिसमें कि आपको इस तरह का एक ईमेल प्राप्त होगा टेक बी के नाम से। वहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक करना है, साथ ही आपको एक पासवर्ड भी प्राप्त होगा। जब आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे और पासवर्ड एंटर करेंगे तब आपको इस तरह की स्क्रीन प्राप्त होगी। इस स्क्रीन पर यहाँ पर एक अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिया होगा और आप उस पर क्लिक करेंगे। अप्लाई नाउ पर क्लिक करने के बाद इस तरह की स्क्रीन होगी जिसमें आपको आपके परिवार से संबंधित जानकारी को दर्ज करना है, जैसे यहाँ फादर सैल्यूटेशन, आपके पिताजी का नाम, फिर यहाँ पे आपके यहाँ पर father's name, father's mobile number, आपके पिताजी का मोबाइल नंबर, यहाँ पर उनकी ईमेल आईडी, उनका ऑक्यूपेशन कि वो गवर्नमेंट में है या पब्लिक में है। यहाँ पर आपको क्लिक करने पर पूरी एक लिस्ट ओपन होगी जिसमें से आपको चुनना होगा। यहाँ पे आपके फादर का डेजिग्नेशन कि वो किस पोस्ट पर काम कर रहे हैं और कौन सी कंपनी में वो काम कर रहे हैं। इसके साथ ही उसके नीचे के हिस्से में मदर्स डिटेल्स रहेंगी, जिसमें आपको अपनी मदर का सैल्यूटेशन, उनका नाम, उनका अगर वो भी जॉब करती हैं तो वो उनका जो गवर्नमेंट है या पब्लिक सेक्टर है वो चुनना होगा। साथ ही उनकी मा, आपकी माताजी का डेजिग्नेशन और उनकी कंपनी भी लिखनी पड़ेगी। इसके नीचे यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी जो फैमिली इनकम है उसकी भी एक आपको रेंज दी हुई है, उसे आपको चुनना है। साथ ही साथ आपकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं ये भी आपको देखना है। इस पूरे कॉलम को, इन सभी कॉलम्स को चेक करने के बाद यहाँ पर आप नेक्स्ट का बटन क्लिक करेंगे तब आप अगली स्क्रीन पर जाएंगे। लेकिन उसके पहले ये ऑप्शन तभी एक्टिवेट होगा जब आप यहाँ सेव एंड एग्जिट करेंगे।
बैक के द्वारा आप पिछले पेज पर भी जा सकते हैं, ताकि यदि आपको कोई सुधार करना हो तो आप उसे कर सकें। नेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करने पर आपके सामने ये इस तरह की स्क्रीन ओपन होगी, जिसमें कि आपको अपना परमानेंट या स्थायी पत्राचार का पता दर्ज करना है। यहाँ पे ये जो आपका एड्रेस होता है, ये आपका गवर्नमेंट प्रूफ के हिसाब से होना चाहिए। अर्थात यदि आपके पापा के ऑफिस में या मम्मी के ऑफिस में जो एड्रेस है, या फिर साथ ही साथ आपकी वोटर आईडी, आधार कार्ड में जो एड्रेस है, उस हिसाब से ये एड्रेस होना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना देश इन सभी लिंक्स पर ओपन करके आप स्टेट को सेलेक्ट कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट को, सिटी को, इसके साथ ही साथ आपका जो घर का एड्रेस है वो भी आपको यहाँ पर लिखना होगा। साथ ही यहाँ पर पिन कोड भी देना होगा। अगर आपका जो कॉरेस्पॉन्डेंस का एड्रेस है अर्थात पत्राचार का पता है वो आपके परमानेंट एड्रेस की तरह है या नहीं, उस ऑप्शन पर भी आपको क्लिक करना होगा। इस पेज को भी जब आप सेव कर लेते हैं और एग्जिट पे क्लिक करते हैं तब ये नेक्स्ट का ऑप्शन एक्टिवेट होगा। और यदि आप पिछले पेज पर कुछ सुधार करना चाहते हैं तो आप बैक करके भी पिछले पेज पर जा सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन क्लिक करने पर यहाँ पर आपकी दसवीं और बारहवीं की परीक्षा से संबंधित जानकारी को दर्ज करना होगा, जिसमें कि आपका स्कूल कौन सा है, type of school for study कौन सा था, आपका रोल नंबर क्या था ट्वेल्थ में, टेंथ की जो हाई स्कूल है उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पर भरनी है। ये भी जो रोल नंबर है ये दसवीं का है। यहाँ पर आपका क्या था हाई स्कूल, उसका आपके स्कूल का नाम, बोर्ड कौन सा था, आपका पासिंग ईयर कौन सा था, मार्किंग स्कीम कौन सी थी, परसेंट थे या परसेंटाइल थे, मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, यहाँ पर आपने कितने मार्क्स प्राप्त किए और साथ ही साथ आपका सीजीपी अगर था तो वो भी यहाँ पर लिखना है। इसी के नीचे ट्वेल्थ क्लास की यानी सीनियर सेकेंडरी की डिटेल्स भरनी है कि कौन सा स्कूल है, टाइप ऑफ स्कूल, फिर आपका रिजल्ट का स्टेटस कि भाई अभी अभी आपका रिजल्ट प्राप्त हो गया है या नहीं प्राप्त हुआ है। यहाँ पे आपके स्कूल का नाम, बोर्ड का नाम, यहाँ पर आपकी जो एरिया ऑफ स्टडी है मतलब कौन सा सब्जेक्ट है, साइंस है या फिर पासिंग ईयर कौन सा है, मार्किंग स्कीम कौन सी है, परसेंट है या परसेंटाइल है, मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, आपने कितने मार्क्स प्राप्त किए, ये यहाँ पर पूरा फिल करने के बाद have you studied mathematics और बिजनेस मैथमेटिक्स एज सब्जेक्ट, तो यहाँ पे भी आपको क्लिक करना होगा यस या नो पर।
और इसके बाद यहाँ पर आपको बिजनेस मैथमेटिक्स या मैथ्स में जितने मार्क्स थे वो यहाँ पर एंटर करने हैं। इन सभी इस पूरी जानकारी को फिलअप करने के बाद आप चेक करके सेव एंड एग्जिट करके फिर से नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे तो आप अगले पेज पर जाएँगे। यहाँ पर आपकी निम्नलिखित डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। पहला आपका फोटोग्राफ, आपके हस्ताक्षर, आपकी कक्षा दसवीं की अंक सूची, एड्रेस प्रूफ जिसमें कि आपका नाम हो, जैसे कि आप आधार कार्ड या आप अपनी वोटर आईडी भी यहाँ पर दे सकते हैं। द्वितीय एड्रेस प्रूफ ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे अपलोड कर सकते हैं, चाहें तो नहीं भी। यहाँ पर आप चूज फाइल पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा कि आपको यहाँ पर अपनी जो फाइल्स हैं वो उनको कैसे अपलोड करना है। इसके बाद फिर से इस पूरी जानकारी को आप चेक करके सेव एंड एग्जिट करके फिर से नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे विद्यार्थी को घोषणा करनी होगी कि उसके द्वारा दी गई जानकारी सही है। यह डिक्लेरेशन है इस प्रकार से। यहाँ पर आप अपना आपका नाम, यहाँ पे आपके पेरेंट्स का नाम और यहाँ पर डेट पर आप क्लिक करेंगे। फिर से इस पूरे को प्रोसेस को करने के बाद आप सेव एंड एग्जिट करके अगले पेज पर क्लिक कर नेक्स्ट करके जा सकते हैं। ये अंतिम स्क्रीन है जिस पर आप जब प्रीव्यू इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पूरी की पूरी जानकारी जो आपने भरी है पिछले सभी पेजेस में उसका अवलोकन कर सकते हैं और यदि आपको लगता है कि कहीं आपको संशोधन करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। ये ध्यान रखें कि आपके डॉक्यूमेंट जो परसेंट, ईयर और जो भी बाकी की जानकारी है जो आपने फिलअप की है वो आपके सर्टिफिकेट से, डॉक्यूमेंट से मैच करती हुई होनी चाहिए, अन्यथा आपका ये फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। और जब आप इसको अच्छी तरह से चेक करके संतुष्ट हो जाते हैं तो आप सबमिट एप्लीकेशन इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका आवेदन सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीव्यू का और सबमिट एप्लीकेशन का ऑप्शन है। तो इस प्रकार से ये पूरी प्रक्रिया पूर्ण हो जाएगी। मुझे उम्मीद है आपने बहुत ही सफलतापूर्वक रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस को कर लिया होगा। इसके अगले वीडियो में HCl TechBee का जो टेस्ट है एंट्रेंस, वो कैसा होता है, कितने चरणों में होता है, उसकी तैयारी कैसे करनी है, उसका मटेरियल हम कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, इन सब के बारे में आपको जानकारी प्राप्त होगी।